टूलकिट मामले पर विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। Congress नेता राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए कहा है कि सत्य कभी डरता नहीं है। राहुल गांधी का यह ट्वीट ऐसे समय में सामने आया है जब संबित पात्रा के ट्वीट को मैनिपुलेटेड मीडिया बताने के मामले सोमवार को दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने ट्विटर इंडिया को नोटिस जारी कर सबूत पेश करने के लिए कहा था। टूलकिट मामले में सोमवार को दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ट्विटर इंडिया के ऑफिस गई थी। माना जा रहा था कि पुलिस छापेमारी के लिए वहां गई है, लेकिन पुलिस ने छापेमारी की बात को सिरे से खारिज कर दिया है। इस बीच Congress नेता राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए कहा है कि सत्य कभी भी पराजित नहीं होता है। राहुल गांधी का ट्वीट ऐसे समय में सामने आया है जब संबित पात्रा के ट्वीट को मैनिपुलेटेड मीडिया बताने के मामले में सोमवार को दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने ट्विटर इंडिया को नोटिस जारी कर सबूत पेश करने को कहा था, जिस पर ट्विटर ने कहा है कि वह जानकारी देने के लिए बाध्य नहीं है। ट्विटर से जवाब न मिलने के बाद दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ट्विटर इंडिया के लाडो सराय और गुरुग्राम ऑफिस पर रेड करने पहुंची। लाडो सराय में टीम करीब एक घंटे तक रुकी। स्पेशल सेल ने ट्विटर इंडिया के अधिकारियों से संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन जब ऑफिस का दरवाजा नहीं खोला गया तो टीम को वापस लौटना पड़ा। टूलकिट मामले को लेकर भाजपा प्रवक्ता संबित पात्रा ने Congress पर बेहद गंभीर आरोप लगाए हैं। अठारह मई को bjp प्रवक्ता संबित पात्रा और bjp के महासचिव बी एल संतोष ने चार चार पेज के अलग अलग दो डॉक्यूमेंट के स्क्रीनशॉट ट्वीट किए। इनमें से एक डॉक्यूमेंट कोविड नाइन्टीन को और दूसरा सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट से संबंधित था। इन ट्वीट्स में दावा किया गया है कि यह Congress का टूलकिट है और Congress ने देश में कोरोना महामारी को लेकर मोदी सरकार को बदनाम करने के लिए यह टूलकिट तैयार किया है। उन्होंने आरोप लगाया कि इस टूलकिट के जरिए Congress ने अपने कार्यकर्ताओं को कहा है कि मोदी सरकार को बदनाम करने के लिए उन्हें धर्म विशेष को टारगेट करते हुए सुपर स्प्रेडर कुंभ और वायरस के म्यूटेंट स्ट्रेन के लिए मोदी स्ट्रेन जैसे शब्दों का इस्तेमाल सोशल मीडिया पर करना है, लेकिन ईद को हैप्पी सोशल गैदरिंग की तरह पेश करना है। संबित पात्रा के ट्वीट को बाद में ट्विटर ने मैनिपुलेटेड मीडिया बताया था। ट्विटर के इस कदम पर केंद्र सरकार ने भी नाराजगी जताई थी। सूचना प्रसारण मंत्रालय ने ट्विटर को मैनिपुलेटेड मीडिया हटाने को कहा था क्योंकि इस मामले की जांच चल रही है, इस कारण जांच में बाधा उत्पन्न होगी। वहीं ट्विटर के इस कदम के बाद Congress नेताओं ने bjp नेताओं के खिलाफ तुगलक रोड थाने में शिकायत दर्ज कराई है, जिसको दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल को ट्रांसफर कर दिया गया है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे हमारे चैनल पर आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।